नमस्ते कार और आज हम खड़े हैं इटालियन मिड इंजन स्पोर्ट्स कार के सामने जिसका नाम है लांबरगीनी एवेंटेड़र 1966 में लॉन चुई थी और ये 5 जनरेशन आप देख रहे हैं ये एवेंटेड़र का सबसे पावरफुल वेरियंट सूपर वेलोचे ये एसवी आप देख रहे हैं जिसकी कीमत थी 7 करोड 60 लाक रुपीज ये वेरियंट डिसकंटिनी हो गया है अब एवेंटेड़र एस आती है कूपे और कनवर्टेबल वेरियंट्स में शुरू होती है 5 करोड 40 लैक से अब टाप मोडल कीमत है 6 करोड 11 लाक रुपीज एवेंटेड़ और एसवी के सिर्फ 600 मॉडल्स बनाए गए थे सुपर वेलोचे का इंग्लिश में मतलब होता है सुपर फास्ट फिलिपो परेनी ने डिजाइन की है एवेंटेड़र रेवेंटन और एस्टोक कॉंसेट से लिया गया है एवेंटेड़र का डिजाइन लिमिटेड एडिशन लांबरगिनी वेनेनो और सेंटेनारियो भी एवेंटेड़र पे ही बेस्ड है और ये हैं फुली आटोमेटिक पोजेक्टर हेडलैंप्स आटो लेवलिंग और डियारेल के साथ इटली के सेंटा गाटा बोलोगनीज शहर में एसेमली होती है एवेंटेड़र की 1993 में स्पेन में लड़ने वाले फाइटिंग बुल एवेंटेड़र से लिया गया है इस कार का नाम एवेंटेड़र की फर्स इनिवेशन का नाम लामगीनी मियूरा था यह रेड कलर आप देख रहे हैं ब्लेक, येलो, ग्रीन, ब्लू, वाइट, ग्रे, सिल्वर, औरेंज, गोल्ड और मैट पेंट को मिला के 39 कलर्स के आप्शन्स आपको मिलेंगे पर्मनेंट अल्वील ड्राइव है जो यूस करता है हेल्डेक्स जेनरेशन 4 इलेक्टोनिकली कंट्रोल कप्लिंग सिस्टम जो आगे और पीछे टॉर्क डिस्रिब्यूट करेगा बहतर परफार्मेंस के लिए रियर एक्सल में सेल्फ लॉकिंग डिफरेंशल और फ्रेंट एक्सल में इलेक्टोनिक डिफरेंशल लॉक है 43 परसेंट वजन आगे है और 57 परसेंट वजन पीछे है पीछे SV की स्टिकर्स भी है 4.8 मिटर लेंथ है 1.1 मिटर हाइट है 1525 केजी कर्ब वेट है 104 mm ग्राउंड क्लिरेंस है आगे 20 इंच और पीछे 21 इंच के वील मिलेंगे 8 और एलोईस के आप्शन्स है पिरली P0 कोर्सा स्पोर्स टायर्स है ये ब्लेक के लिए पर आप देख रहे हैं रेड, औरेंज, ग्रीन, येलो और सिल्वर कलर का भी ऑप्शन है कारवन सेरैमिक ब्रेक्स मिलेंगे आगे पीछे कारवन फाइवर का काफी यूज हुआ है इसलिए ये 50 केजी हलकी है स्टेंडर्ड एवेंटड और से ये स्टीकर्स बैतर हैंडलिंग के लिए पुश्च रॉट सिस्पेंशन सिस्टम है अडेप्टिव मैगनेट और हियो लॉजिकल डेमपर के साथ हर वील की डेमपिंग अलग-अलग एडजेस्ट होती है कॉर्नरिंग और बॉडी रोल में और ये कार्बन फाइबर एंजेन बॉनेट है ट्रांस्पेरेंट और ब्लेक बॉनेट का भी ऑप्शन है और ये है फिक्स्ट कार्बन फाइबर विंग जिसको आप थ्री डिफरेंट पोजिशन में एडजेस्ट कर सकते हैं सेफटी के अंदर शिक्स एरबैग्स, एबीएस, एलेक्टोनिक स्टेबिलिटी प्रोग्राम, फ्रेंट एक्सल, लिफ्ट सिस्टम और ट्रक्शन कंट्रोल सिस्टम मिलेगा ये रियर कैम्बरा रियर सिगनेचर टेल लाइट्स और ये है फोर पाइप टाइटेनियम एक्सॉस सिस्टम ड्राइव सेलेक्ट सिस्टम के अंदर तीन ड्राइव मोड्स हैं स्ट्राडा मतलब रोड्स, स्पोर्ट और कोर्सा जिसका मतलब है रेस ट्रैक 2.4 सेकिंड में 0 से 100 किलोमेटर पर आर की स्पीट पकड़ने के साथ दुनिया की सेवंथ सबसे फास्टेस्ट एक्सिलिटिंग कार है एवेंटेड और स्वी ज्यादा पावर, कम वेट, बहतर एरोडैनमिक्स और इनोवेटिव टेक्नालोजीज यूज हुई है एवेंटेड और LP750-4 सूपर वेलोचे में जो एवेंटेड और स्वी को बनाती है अब तक की सबसे प्यूर लेंबरगिनी कार कारबन फाइबर मोनोकॉक स्ट्रक्चर है लाइट वेट अलिमूनियम फ्रेम्स के साथ काफी कम ग्राउंड के लिएंश है एवेंटेड और का काफी लोग स्टांस है और ऐसे उपन होते हैं डोर्स यह हैं सिगनेचर सिजर डोर्स विंग डोर्स या लामबरगिनी डोर्स भी बोलते हैं 2015 से लेकर 2017 तक बनाई गई थी सूपर वेलोचे 2016 से फेसलिफ्ट एवेंटेड और एस लाउंच हो गई है जिसमें ज्यादा कोई मेजर चेंजिस नहीं है वो फेसलिफ्ट एवेंटेड और एस है और यहां में लेंगे आपको कारबन फाइबर स्पोर्ट बकेट सीट्स यह शांदार सिजर दोर्स और यह वेंटेड और की स्कफ प्लेट एलिमिनेटेड और यह है अलकंटार अपॉल्स्ट्री लेदर अपॉल्स्ट्री का भी ऑप्शन है और उसके साथ कई कलर्स के भी ऑप्शन्स आपको मिलेंगे और स्पेशल ट्रिम्स के भी ऑप्शन्स है यह कार्बन फाइबर अलकंटारा सीट्स है और यह है सर्वर्ट्रॉनिक इलेक्ट्रो मिकेनिकल लंबरगिनी डानमिक स्टेरिंग और यह पैडल्स और यह सीडी चेंजर साथ में दो एसडी कार्ड कार्ड के स्लोट्स है एसवी की स्टिचिंग भी है नीचे और यह शांदार बकेट सीट्स डोर्स पे भी कार्बन फाइबर फिनिश है यह डोर्लक ढूलक करने के बटन्स फ्र स्पीकर्स का सैंसो नम सांड सिस्टम मिलेगा और यह लाइट के कंट्रोल्स साथ में क्रूज कंट्रोल का बटन है आखरी वाला पैप स्टेरिंग के साथ लाइट के कंट्रोल्स है और ये है 7-speed semi-automatic ISR transmission जो है दुनिया का fastest automated manual gearbox साथ में electric parking brake है और ये कफी controls हैं यहाँ पर car, setup, info, navigation infotainment का controller है यह telephone, media, radio और ये है engine start stop button साथ में 3 drive modes है strada, sport और korsa और ये है dual zone automatic AC साथ में lift system के button है ESC off और ये है infotainment screen और ये rear view mirror reading lights ये passenger side vanity mirror light नहीं मिलेगी ये reading light है और ये driver side vanity mirror dashboard ये ले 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 लोगो है शानर फिनिश्ट डैश्बोट की और ये है 3-spork steering wheel या मोड्स सेलेक्ड पर सकते हैं आप यह voice control, volume के control यह pedal shifter यह wiper के control है यह pedal shifter साथ में light के controls पूरी कार्बन फाइबर फिनिश है दोर पे ग्लोब बॉक्स नहीं मिलेगा एवेंटेड और स्वी में एफार एस्टिंगुशर एसी वेंट्स और यह है इंफोटेन्मेंट सिस्टम जो बता रहा है कि बैटरी वीक है यहां से कंट्रोल होगा मुजिक, इंपोर्ट, सोर्स, साउंड, कंट्रोल मुजिक, प्लेलिस्ट पार्किंग सिस्टम, सेंटर लॉकिंग, इंस्ट्रुमेंट क्लस्टर नोट्स ए नविगेशन ए रेडियो एफम ए टेलीफोन मेल बॉक्स और यह है टी एफटी इंस्ट्रुमेंट क्लस्टर येलो कलर में, जो दिखाएगा आर्पीम और जी फोर्स इंडिकेटर काफी अट्रेक्टिव बनाए गया इंस्ट्रुमेंट क्लस्टर स्ट्राडा मोड भी दिखा रहा है वो भी स्ट्रेक्ट जो किया वा है आईए अब एंजन साउंट सुनते हैं कार की ये सिगनिचर तेल लाइट्स ये दिफुसर्स और टानियम अग्साउस पैप्स कुछ इशू आ रहा है कार को आन होने में ये काफ़ी अट्रेक्टिव टेल लाइट्स एवेंटेड और की आई ये फ्रंट का बोनेट खोल कर देखते हैं अलुमूनियम बोनेट है और यहां आपको मिलेगी लगबग 150 लेटर की लगेज स्पेस ये कार कवर है ये शांदर लाइट्स यहां पे ट्रॉयलवी का चार्जिंग पोर्ट साथ में लाइट दी गई है और ये रॉसो बिया पेंट का नाम है साथ में कलर कोड भी दिया गया है यहां पे ये वाइपर के लिए बरने के लिए और मैं एक चीज आपको दिखाना भूल गया था वह सीट के पीछे पॉकेट्स भी दी गई है और ये हेड्लाइनर लैदर और इलकंटारा के ओप्शन्स हैं हेड्लाइनर में आई अब पीछे का एंजन बोनेट खोल कर देखते हैं और ये है सूपर वैलोचे के लिए री डिजाइन 6500cc V12 पैट्रोल एंजन 750 PS पावर है 690 NM टॉर्क है 0 से 100 की स्पीड पकड़ेगी 2.8 सेकंड्स में 0 से 300 की स्पीड पकड़ेगी 24 सेकंड्स में 350 किलोमेटर पर आर की टॉप स्पीड है और 6 का एवरेज मिलेगा 90 लिटर के फ्यूल टैंक से कार्बन एंजन कवर है साथ में कार्बन एक्स फ्रेम है यह रड़ सस्पेंशन आप देख रहे हैं ग्रीन और ब्लैक कलर का भी आप्शन है यह वी ट्रोयल एंजन की बैजिंग है यह कार्बन एंजन कवर और कार्बन एक्स फ्रेम यह आप्शन्स में आपको लगवाने पड़ेंगे यह एंजन बॉनेट कार्बन फाइबर में और यहां से बढ़ेंगे आप पेट्रोल मिनिममम 95 रॉन फ्यूल यूज करती है वेंटेड और स्वी और यह है एवेंटेड और सुपर वैलोजे रोडस्टर यह अभी प्रोडक्शन में है अगर आप खरीदना चाहें तो यह आपको मिल सकती है प्राइबर में और यह आपको मिल सकती है कि आपको वेंटेड और स्वी हमें कमेंट्स में बताइए थैंक यू कि आपको वेंटेड और स्वी हमें कि आपको वेंटेक यूमितात् आपको वेंटेड़ाया गतार्शों कि आपको वेंटेड़ाया और स्वी हमें इनकालीश ज्सीजरबाद है um Kap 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 Kap